हेलो फ्रेंड, स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे आपका daily dose of Smita's life में। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो जैसा कि थंबनेल में आपने देखा कि कढ़ाई में इडली बना सकते हैं, तो जी हाँ, कढ़ाई में ही इडली बना है मेरे यहाँ और बहुत ही टेस्टी यमी लगता है। आप भी ज़रूर ट्राई करें। सिर्फ दो बूंद तेल में ये नाश्ता बनता है और एकदम हेल्दी नाश्ता है, झटपट नाश्ता है, कोई झंझट नहीं है, कोई झमेला नहीं है। तो ज़रूर बना के खाएं और बच्चों को खिलाएं, एकदम बच्चे खुश हो जाएंगे, बड़े भी खुश हो जाते हैं, इतना टेस्टी ये नाश्ता है। तो ज़रूर ट्राई करें इस नाश्ते को। तो चलिए, इसके लिए सिर्फ सूजी से मैंने बनाया है, सूजी और इसमें कुछ ज़्यादा चीज़ नहीं पड़ा है, सिर्फ सूजी लिया है और सूजी का नाश्ता बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है सूजी और मैं डायरेक्ट पैकेट से खोल के डाल रही हूँ, क्योंकि मैं जो भी इस तरह के सामान होते हैं ना, मैं फ्रीज़र में डाल के रखती हूँ, तो कीड़े वगैरह लगने का डर नहीं रहता है और लगता भी नहीं है कीड़ा। तो मैं आधा किलो का पैकेट खोल के एक बड़े से बर्तन में डाल लिया है और ये काम मैं रात में कर रही हूँ। अगर अगर आप रात में भूल गई हो और अगर सुबह में अचानक बनाने का मन हो तो आप, जैसे अभी मैंने ठंडा पानी लिया है, तो आप उस जगह पे सुबह में गर्म पानी लीजिए, आप आधे घंटे भिगो के रखिए। सेम प्रोसेस है, लेकिन मैं सोची मैं सुबह में भूल जाएंगी तो मैंने रात में ही इसे भिगो के रख लिया है और सुबह का काम जितना रात में हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इसे मैंने भिगो के रात भर ढक के रख दिया है और अब चलिए सुबह हो गई है तो चलिए बनाते हैं। इसमें मैंने ले लिया है एक कटोरी दही और दही और थोड़ा सा उसमें दही वाले कटोरी में ही थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसमें मिला दे रही हूँ और डाल दे फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। एकदम झटपट बनता है, ज़रूर बना के ट्राई करें। और सूजी का नाश्ता हेल्दी भी रहता है। आजकल सबसे ज़्यादा नाश्ता जो बनता है सूजी का ही बनता है। और मैंने इसमें सिर्फ प्याज डाला है, प्याज को फाइन चॉप करके डाला है। और आप इसमें अगर चाहें तो गाजर, बीन्स, जो भी सब्ज़ी आप पसंद करते हैं डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ प्याज डाला है। प्याज का फ्लेवर और उसका क्रंची पना जो है बहुत ही टेस्ट, इसका टेस्ट बढ़ाता है। तो इसे अच्छे से मिला दे रही हूँ मैं। और ये इसका जो बैटर है ना, सिर्फ जैसे डोसा इडली का रहता है ना वैसे ही रहता है, उससे ज़्यादा पतला मत करिए। और मैंने डाल दिया इनो। इनो डालने के बाद सिर्फ एक बार मैंने घुमाया है, थोड़ा सा दो तीन बूंद पानी डाल के, क्योंकि इनो डालने के बाद मिलाना नहीं है ज़्यादा और ज़्यादा देर रुकना नहीं है, नहीं तो इनो का असर ख़त्म हो जाएगा तो फिर बनेगा नहीं। तो और देखिए कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तेल और मैंने जैसा कि बोला ना कि दो बूंद तेल में, तो ये पहला इडली बना रही हूँ मैं, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा तेल इसमें डाला है। धीरे धीरे तेल की क्वांटिटी जो है ना वो कम कम होते जाएगी, क्योंकि पहला कोई भी चीज़ बनाइए तो थोड़ा सा मतलब उसमें ज़रूरत पड़ता है, लेकिन बाद में धीरे धीरे सब इसकी क्वांटिटी बहुत ही घटती गई। मतलब दो बूंद तेल में ये नाश्ता बन जाता है। तो डाल दिया है मैंने, देखिए आप अपने हिसाब से बनाइए। अगर आप इससे भी बड़ा बनाना चाहते हैं तो एक कलछुल और डाल के इसको बड़ा बनाइए, लेकिन मैंने दो में बनाया, दो में अच्छा खासा बन जाता है। और इसे एकदम स्लो एकदम स्लो आंच पे इसे ढक के पकाएँ। और बहुत ही जल्दी जल्दी बनता है, आपको लगेगा कितना मोटा है, कुछ ऐसा कुछ नहीं रहता है, बहुत ही जल्दी जल्दी बनता है। और इधर मैं चटनी की तैयारी कर रही हूँ। चटनी के लिए मैंने ले लिया है बादाम, मूंगफली और इसे ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। जब ज़ीरो फिगर ज़ीरो ऑयल बन रहा है तो इसमें क्यों जाएगा, तो मैं इसे भी ड्राई रोस्ट ही कर रही हूँ। और मुझे ड्राई रोस्ट ही अच्छा लगता है। मैं हमेशा चना दाल का भी बनाती हूँ तो ड्राई रोस्ट ही करती हूँ। और इधर बीच में मैं इसे भी चेक कर रही हूँ कि पका है कि नहीं, तो देखिए पलटी कर रही हूँ और आराम से, एकदम आराम से। पहला है तो थोड़ा सा चिपक भी गया है, दूसरा तीसरा में बिल्कुल नहीं, कोई बच्चा भी बना सकता है। <clears throat> तो फिर से मैं दूसरी तरफ से इसे पलटी करके ढक दिया मैंने। और देखिए क्या लाजवाब लाजवाब इडली बन के तैयार है। और एकदम सॉफ्ट फुली फुली बनी है, एकदम पाव जैसे रहता है ना, पाव जैसा बना है, एकदम फुली फुली और बिल्कुल सॉफ्ट। और फिर मैं इसमें दूसरा बैच का भी डाल दे रही हूँ। और थोड़ा सा ये लग रहा है कि आपको लगेगा कि एक एक करके बनानी है, लेकिन बिल्कुल टाइम नहीं मिलता है। और फिर उसमें मैंने वही काली वाली सरसों और एक करी पत्ता डाल दिया है। इससे टेस्ट बहुत ही इसका बढ़ता है। इसका मतलब सरसों जो जलता है ना, उसका स्मोकी फ्लेवर बहुत ही इसका टेस्ट बढ़ाता है। जैसे चटनी वगैरह में भी देखते हैं कि इसका टेस्ट सरसों के चलते, करी पत्ता के चलते ही बढ़ता है, तो उसी तरह इसमें भी बहुत ही अच्छा लगता है इसका टेस्ट। तो ज़रूर डालें, सरसों डाल के ही बनाएं। और आप अगर आपको नहीं पसंद है तो बिना सरसों का भी बनाएं, लेकिन मेरे घर में सबको पसंद है तो मैं थोड़ा सा दस दाना सरसों और करी एक एक दो दो करी पत्ता डाल के ही उसको बना रही हूँ। और एकदम एकदम मीडियम आंच पे, एकदम कम पे, ताकि वो अच्छा से पके और जले नहीं। इधर बादाम भी हो चुका है और इसको अब ठंडा करके इसकी चटनी बनानी है। तो <clears throat> बादाम हो गया है ठंडा और इसे मैं जार में डाल ले रही हूँ। और ज़रूर बना के खाएं, संडे को खाएं, कहीं कभी भी खाएं। बच्चे तो काफ़ी खुश होते हैं, बड़े भी खुश होते हैं, जिनके दांत नहीं है वो भी खुश होते हैं, क्योंकि बिल्कुल सॉफ्ट बनता है ये और बहुत ही आराम से कोई भी खा सकता है। तो चलिए चटनी में मैंने डाल दिया है मूंगफली, दो लहसुन और इसमें मैं डाल रही हूँ नारियल पाउडर।
अभी हमेशा तो घर में नारियल रहते नहीं हैं, मौजूद रहते नहीं, रहते भी है तो ख़राब हो जाते हैं। तो मैं नारियल पाउडर का ही अभी इधर से चटनी बना रही हूँ। पहली बार जब बनाई तो डर रही थी कि इसका टेस्ट पता नहीं कैसा होगा, किसी को बोला नहीं था घर में और बना दिया, लेकिन सब मांग मांग के खाए चटनी, इतना टेस्टी बना था। तो उस समय से मैं नारियल का पाउडर ही रखती हूँ और दो चम्मच जिस हिसाब से चटनी है आपका क्वांटिटी जिस हिसाब से, उस हिसाब से फिर उसमें नारियल डाल के तो चलिए बन गया मेरा इडली। देखिए क्या सुंदर गोल गोल फूले फूले लग रहे, एकदम पाव जैसा ही है और खाने के लिए रेडी है। अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा नोटिफिकेशन बेल के साथ, ताकि आपको मेरी रेसिपी का जो भी वीडियो आए तो उसके, उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियो देखें। अगर थोड़ा सा भी आप लोग का काम आ सके मेरी वीडियो तो मैं उसी में अपने आप को बहुत शुक्रगुजार समझ समझूँगी कि मैं चलो मेरी मेहनत सफल आए हो गई। कोई भी मेरी वीडियो देख के बना रहे हैं तो लगता है कि चलो अच्छा है कि कोई भी तो मेरी वीडियो देख के बनाते हैं। तो चलिए खाने के लिए तैयार है इडली और चटनी, लाजवाब चटनी बन के तैयार है। तो खाइए, लुत्फ़ उठाइए। और अभी मैं धीरे धीरे इसका बना भी रही हूँ। अभी इतना बन गया तो मैं प्लेट लगा ले, क्योंकि नाश्ते का टाइम हो चुका था, तो जो नाश्ते के लिए बैठे थे तो उनको मैं नाश्ता निकाल के दे रही थी। और बाकी का बैच बनते जाएगा, वो इसमें टाइम लगता नहीं है तुरंत। तो जैसे रोटी बनती है ना लास्ट में, वैसे ही देखिए मैंने बेटा को नाश्ता दे दिया है और प्लेट सजाया है, वो उतना खाएगा नहीं, सिर्फ सजा के। और देखिए इतना सॉफ्ट था ना कि हाथ में आके पूरा ये हो गया था। और बारी बारी से मैंने पूरा बनाया और उसको आप चाहे तो एक बार में ज़्यादा भी घोल
बना के रख सकते हैं और दो तीन दिन यूज़ कर सकते हैं। तो डोसा वाला ही बैटर की तरह रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ख़राब भी नहीं होगा। तो आप एक बार ज़्यादा भी बना सकते हैं घोल को और रख लीजिए फ्रिज में और आराम से बना के एक दो दिन खाते रहिए और बच्चे भी खुश हो जाएँगे। तो चलिए मिलते हैं कुछ और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.